नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबों का हमारे YouTube channel Ramgarh Educare में। दोस्तों मैं हूं विपिन महतो और आप लोगों के लिए लेकर आ गया हूं दोस्तों बीएड सेमेस्टर टू का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दोस्तों, और सब्जेक्ट है knowledge and curriculum part one. जहाँ दोस्तों बीएड सेमेस्टर टू में एक सब्जेक्ट होता है, एक पेपर होता है knowledge and curriculum, उसी का ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है दोस्तों, सेशन 2017 से 19 का है। अगर आप भी बीएड कर रहे हो, अगर आपको बीएड के किसी भी सेमेस्टर के question paper चाहिए, previous year question paper, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं ज़रूर उपलब्ध कराने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों knowledge and curriculum जो होता है ये फुल मार्क्स फोर्टी मार्क्स के लिए होता है दोस्तों, और टाइम मिलता है आपको डेढ़ घंटे का। इसमें तीन ग्रुप्स में क्वेश्चन बटे हुए रहते हैं। पहला तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहते हैं, फिर शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। तो इस वीडियो में सभी क्वेश्चंस आप लोग देखने वाले हो और आपको पता चलेगा कि किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं बीएड में। चलिए देखते हैं जल्दी जल्दी से बिना टाइम गवाए हुए दोस्तों। तो ग्रुप ए में देखते हो आप दोस्तों ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। तो इसमें पांच क्वेश्चंस रहते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, आपको पांचों क्वेश्चंस को सॉल्व करना रहता है। आप देख सकते हो यहाँ पर ए में जो क्वेश्चन आप देख रहे होगे, शिक्षा किसके अंतर्गत आती है, समवर्ती सूची, मूल अधिकार, राज्य सूची या फिर भारत का संविधान। आपको सही ऑप्शन चूज करना है। The Republic पुस्तक किसने लिखी है? Mahatma Gandhi, Plato, R S Peter या फिर विनोबा भावे। तो जिसने भी लिखी है आपको टिक करना है। विश्वास को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? दो, तीन, चार, पाँच। पर्यावरण शिक्षा की प्रकृति क्या है? समाजीकरण की प्रक्रिया है, मानव संबंधों का ज्ञान है, या फिर व्यवहारिक ज्ञान पर बल है, या फिर उपरोक्त सभी। इस तरह से पांच ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों। फिर आते हैं ग्रुप बी पर, ठीक है, ग्रुप बी पर आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हो निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर 250 शब्दों में दें। 250 शब्दों में देना है आपको, दो प्रश्नों के उत्तर देना है। यहाँ पर देख सकते हो स्वामी विवेकानंद के शैक्षिक दर्शन पर चर्चा करें, या फिर पाठ्यक्रम का अर्थ और प्रकृति का वर्णन करें, पाठ्यक्रम से आप क्या समझते हैं इसके प्रकारों का वर्णन करें, विद्यार्थी के सामाजिक सांस्कृतिक कड़ी के संदर्भ में पाठ्यक्रम का वर्णन करें। ग्रुप सी में देख लेते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में। यहाँ पर आपको दोस्तों निम्नलिखित में किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं 500 शब्दों में। तो पहला क्वेश्चन आप देख सकते हो, ज्ञान की अवधारणा क्या है या कैसे विभिन्न विद्यालयी विषयों में परिलक्षित है, समझाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन जो कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, शिक्षा क्या है, इसके अर्थ और दर्शन शास्त्र से संबंध बताइए।
रूसो के शैक्षिक दर्शन को विस्तार पूर्वक बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्यक्रम निर्माण में शिक्षकों की भूमिका का वर्णन करें। इस तरह से क्वेश्चन खत्म होते हैं दोस्तों। अगर आपको किसी भी तरह का जानकारी लेना है b.Ed से रिलेटेड, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर की मदद करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। और चैनल में नया आए हो तो चैनल को subscribe भी ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।